हेलो दोस्तों, मैं prashant examrays के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं भारत के प्रमुख बांध से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूं जो कि आने वाले सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इस वीडियो पे मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए सिलेक्टेड क्वेश्चन है और एग्जाम पे ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जब भी आप नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। चलिए दोस्तों आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत का सबसे ऊंचा नदी बांध कौन सा है? बताइए भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो इसका आंसर रहेगा टिहरी बांध जो है तो भारत के सबसे ऊंचा बांध है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। I repeat, Bharat के सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टिहरी बांध है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? आप सभी लोग सोचें, मुझे उम्मीद है इसका आंसर आप सभी लोग राइट देंगे। तो इसका आंसर है कि हीराकुंड बांध जो है तो भारत का सबसे लंबा बांध है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी बांध निम्नलिखित में से किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? बताइए। तो टिहरी बांध है भारत का सबसे ऊंचा बांध है, वे किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा भागीरथी व भिलांगना नदी के संगम पर स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलाल बांध निम्नलिखित नदियों में से किस नदी पर बनाया गया है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? तो इसका आंसर रहेगा सलाल बांध जो है तो चे-, चेनाब नदी पर बनाया गया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। I repeat, Salal बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका आंसर रहेगा चेनाब नदी पे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? आप सभी लोग इसका आंसर बताएं, बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो इसका आंसर है कि हीराकुंड बांध जो है तो उड़ीसा राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर स्थित है? बताइए रानी लक्ष्मीबाई बांध है वो किस नदी पर स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा बेतवा नदी पर स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। I repeat, रानी लक्ष्मीबाई किस नदी पर स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा बेतवा नदी पर स्थित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेट्टूर बांध किस राज्य में स्थित है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है? आप सभी लोग सोचें और इसका आंसर बताएं। तो इसका आंसर रहेगा मेट्टूर बांध जो है तो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि तमिलनाडु राज्य के वर्तमान में राज्यपाल कौन है। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? बताइए जो कोयना बांध है किस राज्य में स्थित है, बताइए आप सभी लोग।
और इसका आंसर रहेगा महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। ठीक है, कौन सी नदी पर स्थित है? कोयना नदी पर ही स्थित है। एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं, कोयना बांध किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। और कौन सी नदी पर यह स्थित है? कोयना नदी पर ही स्थित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलमाटी बांध किस नदी पर निर्मित है? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है। आप सभी लोग सोचे, बहुत ईजी क्वेश्चन है, मैंने बताया भी इसका आंसर कई बार। तो इसका आंसर रहेगा अलमाटी बांध जो है तो कृष्णा नदी पर निर्मित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? बताइए हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? आप सभी लोग सोचें और इसका आंसर बताएं। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, हीराकुंड बांध जो है तो महानदी पर स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? आप सभी लोग सोचें और इसका आंसर बताएं। तो इसका आंसर रहेगा थीन बांध जो है तो रावी नदी पर बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। I repeat, थीन बांध किस नदी पर बनाया गया है? रावी नदी पर बनाया गया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी सागर, जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर रहेगा चंबल नदी पर स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। ठीक है, गांधी सागर, जवाहर सागर तथा राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर स्थित है? चंबल नदी पर स्थित है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैथान, बाल पहाड़ी तथा तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? आप सभी लोग सोचें, बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो इसका आंसर रहेगा मैथान, बाल पहाड़ी और तिलैया किस नदी पर बनाए गए हैं? तो इसका आंसर रहेगा बराकार। ठीक है, बराकार नदी पर बनाए गए हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, I repeat, Maithan, बाल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? तो इसका आंसर रहेगा बराकार नदी पर बनाए गए हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेट्टूर बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है। तो इसका आंसर रहेगा मेट्टूर बांध जो है तो कावेरी नदी पर बनाए गए हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। I repeat, Mettur बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? कावेरी नदी पर बनाए गए हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अलमाटी बांध किस नदी व राज्य में बनाए गए हैं? अभी मैंने बताया था अलमाटी बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? कृष्णा नदी पर बनाए गए हैं। और किस राज्य में है यह? कर्नाटक राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? बताइए इसका आंसर क्या हो सकता है। तो इसका आंसर रहेगा नागार्जुन सागर बांध जो है तो कृष्णा नदी पर बनाए गए हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोंग डैम किस नदी पर बनाया गया है? आप सभी लोग सोचें और इसका आंसर बताएं।
यदि आपने सोचा ऑप्शन नंबर ए व्यास नदी तो आपका आंसर करेक्ट रहेगा। ठीक है, पोंग डैम जो है तो व्यास नदी पर बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रियांग बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? आप सभी लोग जानते होंगे इसका आंसर। तो इसका आंसर है रियांग बांध जो है तो रियांग नदी पर ही बनाए गए हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। आई रिपीट, रियांग बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? रियांग नदी पर ही बनाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तुंगभद्रा बांध किस राज्य में बनाए गए हैं बताइए? तो इसका आंसर रहेगा तुंगभद्रा बांध जो है तो कर्नाटक राज्य में बनाए गए हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? इसका आंसर आप सभी लोग बताएं। तो इसका आंसर है सरदार सरोवर बांध जो है तो नर्मदा नदी पर बनाए गए हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे कि सरदार सरोवर बांध कहाँ पे स्थित है। ठीक है, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे।
दोस्तों हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें ताकि उनके प्रिपरेशन भी अच्छी हो सके। दोस्तों अगर आपको इस वीडियो का PDF प्राप्त करना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और वहां से इसकी PDF प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching of this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।
दोस्तों मैंने NCL exam के लिए मैथ, हिंदी, इंग्लिश और मॉडल पेपर से रिलेटेड वीडियो बनाई है। यदि आपने उन्हें नहीं देखा तो प्लीज़ आप उन्हें देखें ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो सके।